हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel gk genius IQ में। आज के सेशन में हम बीस मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही जरूरी है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड लिए गए हैं, प्रीवियस क्वेश्चन लिए गए हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और आज के सेशन का हमारा पहला क्वेश्चन है, सन 1917 में महात्मा गांधी ने भारत के खाली स्थान से पहला सत्याग्रह आरंभ किया था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और ये चार ऑप्शन है आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी चंपारण। ये आपको हमेशा याद रखना है कि सन 1917 में महात्मा गांधी ने भारत के चंपारण से पहला सत्याग्रह आरंभ किया था। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इस सत्याग्रह का नाम सविनय अवज्ञा आंदोलन था। ठीक है दोस्तों, इसे आप हमेशा याद रखें कि इस सत्याग्रह का नाम सविनय अवज्ञा आंदोलन था। और यह आंदोलन बिहार के चंपारण जिले से शुरू हुआ था, जिसकी अगुवाई महात्मा गांधी ने की थी। ये आपको हमेशा याद रखना है। और महात्मा गांधी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद्र गांधी था, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। और इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था तथा निधन 30 जनवरी 1948 ईस्वी में हुई थी। ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इंडिया हाउस की स्थापना लंदन में खाली स्थान में श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा किया गया था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन है आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है 1905 ईस्वी। आपको हमेशा याद रखना है कि इंडिया हाउस की स्थापना लंदन में 1905 ईस्वी में श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा किया गया था। और आपको भी पता होना चाहिए श्यामजी कृष्ण वर्मा का जन्म 4 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को गुजरात में हुआ था। ये आपको हमेशा याद रखना है कि इनका जन्म 4 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को गुजरात में हुआ था तथा इनकी मृत्यु 30 मार्च 1930 ईस्वी को जनेवा में हुई थी। आपको हमेशा याद रखना है। और इन्होंने लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना की। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। खाली स्थान देश का संविधान अलिखित है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। और ये चार ऑप्शन है आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी ब्रिटेन। ये आपको हमेशा याद रखना है कि ब्रिटेन देश का संविधान अलिखित है। और आपको भी पता होना चाहिए कि ब्रिटेन के साथ साथ न्यूजीलैंड, स्पेन, सऊदी अरब जैसे देशों का भी कोई लिखित संविधान नहीं है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अहमदाबाद कपड़ा श्रमिक संघ के संस्थापक खाली स्थान थे। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन है आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी अनसुईया साराभाई। आपको हमेशा याद रखना है कि अहमदाबाद कपड़ा श्रमिक संघ के संस्थापक अनसुईया साराभाई थे। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इनका जन्म ग्यारह नवंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को अहमदाबाद में हुआ था। ये आपको हमेशा याद रखना है कि इनका जन्म अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कानपुर से भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता खाली स्थान थे। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी नाना साहब। आपको हमेशा याद रखना है कि कानपुर से भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नाना साहब ने नेतृत्व किए थे। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि नाना साहब का जन्म उन्नीस मई अठारह सौ चौबीस ईस्वी को बिठूर में हुआ था तथा इनकी मृत्यु लगभग पैंतीस साल की उम्र में अठारह सौ उनसठ ईस्वी में हुई थी। आपको हमेशा याद रखना है। और ये स्वतंत्रता संग्राम में भी भाग लिए थे और कानपुर में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोहियों का नेतृत्व किए थे। ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत में सबसे बड़ी नदी मुख्य खाली स्थान पर है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी हुगली नदी। आपको हमेशा याद रखना है कि भारत में सबसे अधिक बड़ी नदी मुख्य हुगली नदी पे स्थित है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि हुगली नदी भारत की गंगा नदी की सहायक नदी है, जिसकी लंबाई लगभग दो सौ साठ किलोमीटर है और इसके बाद यह गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। संघीय सरकार के खर्च को नियंत्रित करने का अधिकार खाली स्थान को है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है संसद। ये आपको हमेशा याद रखना है कि संघीय सरकार के खर्च को नियंत्रित करने का अधिकार संसद को है। ठीक है दोस्तों, और आपको भी पता होना चाहिए कि भारत का संसद द्विसदनीय व्यवस्था है। पहला संसद राज्यसभा है तथा दूसरा संसद लोकसभा है। और भारतीय सदन का संचालन संसद भवन द्वारा होता है जो कि दिल्ली में स्थित है। ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, यदि आंसर बताने में ज़्यादा टाइम लग रहा है तो आप वीडियो को पॉज कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। एकमात्र केंद्र शासित राज्य खाली स्थान में उच्च न्यायालय स्थित है। और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है दिल्ली। आपको हमेशा याद रखना है कि एकमात्र केंद्र शासित राज्य दिल्ली में उच्च न्यायालय स्थित है। ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, और आपको भी पता होना चाहिए भारत में कुल सात केंद्र शासित प्रदेश हैं जो इस प्रकार हैं। पहला दिल्ली, दूसरा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तीसरा चंडीगढ़, चौथा दादर, पांचवा दमन, छठवां लक्षद्वीप और सातवां पांडुचेरी। आपको हमेशा याद रखना है। और आपको भी पता होना चाहिए कि पाँच अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर और लद्दाख को भी केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया गया है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि लद्दाख और जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
हीराकुंडा परियोजना खाली स्थान के प्रवाह को नियंत्रित करता है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन सी महानदी। आपको हमेशा याद रखना है हीराकुंडा परियोजना महानदी के प्रवाह को नियंत्रित करता है। ठीक है दोस्तों, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि हीराकुंडा बांध महानदी पर स्थित एक बांध है जो उड़ीसा में स्थित है। ठीक है दोस्तों, यह उड़ीसा राज्य में स्थित है और इसका निर्माण उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में किया गया था, यह भी आपको हमेशा याद रखना है। और इसकी कुल लंबाई 25.8 किलोमीटर है, जिसमें 810 करोड़ घन पानी की संचय होती है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सिक्किम राज्य में सबसे अधिक खाली स्थान जनजाति पाया जाता है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी लेप्चा। ये आपको हमेशा याद रखना है कि सिक्किम राज्य में सबसे अधिक जनजाति लेप्चा जनजाति पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, और आपको ये भी पता होना चाहिए सिक्किम के सबसे पुराने निवासी माने जाते हैं और इनकी संख्या लगभग छियालीस हजार है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। द प्रोफेट के लेखक खाली स्थान है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी कोहली बरन। ये आपको हमेशा याद रखना है द प्रोफेट के लेखक कोहली बरन है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग खाली स्थान में बहती है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी मध्य प्रदेश से। आपको हमेशा याद रखना है कि नर्मदा नदी का अधिकांश भाग मध्य प्रदेश में बहता है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि नर्मदा नदी अपने उद्गम स्थान से पश्चिम की ओर 1312 किलोमीटर चलकर खंभात की खाड़ी में अरब सागर में मिल जाती है। ये आपको हमेशा याद रखना कि इसकी लंबाई 1312 किलोमीटर है, जो खंभात की खाड़ी अरब सागर में गिरती है। ठीक है दोस्तों, और इसकी उत्पत्ति अमरकंटक के शिखर से हुई है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। शेरे पंजाब खाली स्थान का नाम है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है लाला लाजपत राय। आपको हमेशा याद रखना है कि शेरे पंजाब लाला लाजपत राय का नाम है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए इसे आप हमेशा याद रखिएगा। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि लाला लाजपत राय को शेरे पंजाब और पंजाब के केसरी के नाम से भी जाना जाता है। इन्हें पंजाब के केसरी के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। और इनका जन्म 28 जनवरी अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था तथा इनका निधन 17 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ था, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
रूसी क्रांति के जनक खाली स्थान थे। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास। सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही answer option C B I Lenin. ये आपको हमेशा याद रखना है कि रूसी क्रांति के जनक बी आई लेनिन थे। ठीक है दोस्तों, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि लेनिन का जन्म 22 अप्रैल 1870 ईस्वी में रूस में हुआ था और रूसी कम्युनिकेशन पार्टी के संस्थापक लेनिन के नेतृत्व में साल 1917 में रूसी क्रांति हुई थी। ये आपको हमेशा याद रखना है कि रूसी क्रांति 1917 ईस्वी में हुई थी। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए इसे आप हमेशा याद रखना कि रूसी क्रांति 1917 ईस्वी में हुई थी। और इसके बाद इन्होंने 1922 ईस्वी में सोवियत संघ की स्थापना की थी। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि 1922 ईस्वी में इन्होंने सोवियत संघ की स्थापना की थी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। चंद्रमा पर उतरने वाले पहला मानव खाली स्थान था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास। सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही answer option B Neil Armstrong. आपको हमेशा याद रखना है कि चंद्रमा पर उतरने वाले प्रथम मानव नील आर्मस्ट्रॉन्ग थे। ठीक है दोस्तों, और आपको यह भी पता होना चाहिए कि अपोलो 11 अभियान के दौरान जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार चंद्रमा पर मानव सहित यान उतरा था, जिसके कमांडर आर्मस्ट्रॉन्ग थे। आपको हमेशा याद रखना है कि अपोलो 11 के कमांडर आर्मस्ट्रॉन्ग थे। और आपको यह भी बता दें कि आर्मस्ट्रॉन्ग का जन्म 5 अगस्त 1930 ईस्वी में हुआ था तथा इनका निधन 25 अगस्त 2012 ईस्वी में हुआ था। ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इंडिया विंग्स फ्रीडम के लेखक खाली स्थान है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास। सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी मौलाना आज़ाद। आपको हमेशा याद रखना है कि इंडिया विंग्स फ्रीडम के लेखक मौलाना आज़ाद हैं। ठीक है दोस्तों, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि मौलाना आज़ाद का जन्म 11 नवंबर अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी को हुआ था तथा इनकी मृत्यु 22 फरवरी उन्नीस सौ अंठावन को हुई थी। ये आपको हमेशा याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। खाली स्थान बौद्ध का पवित्र ग्रंथ है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास। सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी जातक। ये आपको हमेशा याद रखना है कि जातक बौद्धों का पवित्र ग्रंथ है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि जातक त्रिपिटक का दसवां भाग है और त्रिपिटक बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि त्रिपिटक बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ है। और जातक में भगवान बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं हैं जो भगवान बुद्ध द्वारा ही कही गई है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर खाली स्थान की ओर घूमती है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास। सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है पश्चिम से पूर्व की ओर। ये आपको हमेशा याद रखना है कि पृथ्वी अपने अक्ष पे पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि पृथ्वी अपने अक्ष पे तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में एक बार घूम जाती है। ठीक है दोस्तों, और इसी कारण से पृथ्वी पे दिन और रात होता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको भी बता दें कि पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे अड़तालीस मिनट और पैंतालीस सेकंड में पूरा करती है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पृथ्वी के क्रोड की त्रिज्या खाली स्थान है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास। सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। ये क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए इसके आंसर जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी तीन हज़ार चार सौ किलोमीटर, ये आपको हमेशा याद रखना है। पृथ्वी के क्रोड की त्रिज्या तीन हज़ार चार सौ किलोमीटर है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। राजा भोज द्वारा बनाई गई विशाल झील खाली स्थान में है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास। सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी भोपाल, ये आपको हमेशा याद रखना है कि राजा भोज द्वारा बनाई गई विशाल झील भोपाल में स्थित है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इस झील का नाम भोजताल है, ये आपको हमेशा याद रखना है कि राजा भोज द्वारा बनाई गई झील का नाम भोजताल है, जो कि भोपाल में स्थित है। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।